नमस्कार दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम देंगे आपको कंप्लीट डिटेल माया देवी मंदिर की। ये haridwar का एक प्रसिद्ध और प्राचीन मंदिर है। वैसे तो haridwar में कई मंदिर और तीर्थ स्थल हैं, उन्हीं में से एक है माया देवी मंदिर। माया देवी को haridwar की अधिष्ठात्री देवी कहा जाता है। ये मंदिर माता सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है और haridwar आने वाले श्रद्धालु यहाँ पर भी दर्शनों के लिए आते हैं। ये मंदिर शहर के बीचों बीच में स्थित है। इस मंदिर की एक पौराणिक कथा है। कहा जाता है कि एक बार सती के पिता राजा दक्ष प्रजापति ने haridwar में स्थित कनखल में यज्ञ किया। यज्ञ में उन्होंने कई सारे देवी देवताओं, ऋषि मुनियों और राजाओं को बुलाया था, लेकिन अपने दामाद भगवान शिव को नहीं बुलाया। इस अपमान को माता सती सहन ना कर सकी। उन्होंने कनखल पहुंचकर वहां यज्ञ में ही अपने प्राणों की आहुति दे दी। ये बात जब भगवान शिव को पता चली तो वो माता सती के मृत शरीर को लेकर आसमान में भटकने लगे। तब भगवान विष्णु ने अपने चक्र से माता सती के शरीर के इक्यावन टुकड़े कर दिए। माता सती के ये शरीर के टुकड़े जहाँ जहाँ पर गिरे वहाँ पर शक्तिपीठों की स्थापना हुई और मान्यता है कि माया देवी मंदिर में माता सती की नाभि गिरी थी, इसलिए माया देवी मंदिर भी माता सती के इक्यावन शक्तिपीठों में से एक है। मान्यता है कि इसी कारण प्राचीन समय में इस जगह का नाम मायापुरी हुआ करता था। मंदिर के बगल में ही आनंद भैरव का मंदिर भी है। यहाँ पर खास त्योहारों के समय बड़ी संख्या में श्रद्धालु दर्शनों के लिए आते हैं। आप भी जब कभी haridwar जाएं तो यहाँ पर दर्शनों के लिए ज़रूर आएं। ये मंदिर haridwar के बीचों बीच स्थित है। यहाँ पर आप haridwar बस स्टेशन से पैदल भी आ सकते हैं या तो रिक्शा लेकर भी आ सकते हैं। तो हमारा आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताएं। हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर भी कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हम अपने इस चैनल पर इसी तरह की जानकारियाँ देते रहते हैं। इसके बाद हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।